आज आपको hari mirch ka achar सिर्फ दो मिनट में बनाना बताऊंगी। बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपके खाने के स्वाद को कई गुना बढ़ा देता है। ये दाल चावल और पराठे के साथ बहुत ही अच्छा लगता है। सबसे पहले आप एकदम फ्रेश हरी थोड़ी बड़ी साइज़ की मिर्ची ले लीजिए और जी उसे अच्छे से धुलकर पोंछ कर बीच से ऐसे पूरी तरह से कट कर लीजिए। बस मसाले के लिए आप देख रहे हैं तीन चम्मच खड़ी धनिया है, तीन लाल मिर्च भी है और मंगरेल है, सौंफ है, थोड़ी सी मेथी और जीरा है। बस आप इन सबको अच्छे से रोस्ट कर लीजिए। मिड लो फ्लेम पर पहले रोस्ट की, पहले धनिया रोस्ट कीजिएगा क्योंकि धनिया को थोड़ा ज़्यादा समय लगता है। जब ये हल्की सी रोस्ट हो जाए, लगभग आधा मिनट इसको रो-, रोस्ट करने के बाद बाकी सारे फिर खड़े मसाले डालकर उसे रोस्ट कर लीजिएगा। ठंडा हो जाने के बाद हल्का दरदरा पीस लीजिएगा। बहुत ही टेस्टी अचार बनता है, बहुत ही फटाफट बनता है। बस आप जितना ये मसाला तैयार कर रही हूँ ना, इसका सिर्फ मैं आधा ही डालूँगी क्योंकि ये इसका मैं और दूसरा अचार बनाऊँगी। इतने मिर्ची के लिए इतना मसाला ज़्यादा है। तो बस आप दो चम्मच सरसों का तेल डालिए और उसमें थोड़ा सा जीरा का तड़का यहाँ लगा रही हूँ। आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं क्योंकि मसाले में ऑलरेडी में पिसा हुआ है। देखिए जैसे ही तड़का जीरे का हो जाए वैसे ही आप गैस ऑफ कर दिए। उसके बाद आप ये मिर्ची डालिए क्योंकि मिर्ची को पकाना नहीं है ताकि मिर्ची का क्रंचीनेस बना रहे। बस यहाँ पर आप देख रहे हैं ना, मैं सिर्फ दो चम्मच ही मसाला ऐड कर रही हूँ इसमें। और जो मैं लाल मिर्च ली थी ना, आपको थोड़ा ज़्यादा तीखा पसंद है तब आप उसका पाउडर बनाकर डालिए, नहीं पसंद है तो आप स्किप कर सकते हैं क्योंकि ये मिर्ची का अचार है, वैसे ही ऑलरेडी बहुत तीखा है। तो बस स्वादानुसार नमक डालिए। लास्ट में देखिए फटाफट बन जाता है। लास्ट में आप एक चम्मच इसमें चाट मसाला ज़रूर डाल दीजिएगा। चाट मसाला ना हो तो आप आम की खटाई होती है ना, उसका पाउडर जो होता है आमचूर पाउडर, ये सब भी डाल सकते हैं। बस अचार बनकर तैयार हो गया है। सर्व करने के लिए आप भी एंजॉय कीजिए। फ्रिज में रखकर तो आप इसे महीनों एंजॉय कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.